हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज से हम बताएंगे कि अपने घर में ही किस तरीके से पार्लर जैसा लुक ला सकते हैं, अपने स्किन के ऊपर अपनी स्किन को टाइट कर सकते हैं और बहुत ही नेचुरल तरीके से सुंदर बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा समस्या हो जाती है स्किन को लेके, हम बहुत सारी क्रीम लगाते हैं, बहुत सारे चीज़ें सोचते हैं कि हम क्या चीज़ लगाएं जिससे हमारा कलर भी फेयर हो जाए और हमारा कालापन पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए। क्योंकि फ्रेंड्स, चेहरे पे बहुत ज़्यादा किसी किसी के दाग धब्बे हो जाते हैं, छाइयाँ हो जाती हैं, स्किन बहुत ज़्यादा glow नहीं कर पाती है और हम पार्लर भी जाते हैं बट कोई अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाता है। उम्र के हिसाब से स्किन में झुर्रियाँ पड़ना स्टार्ट हो जाती है। तो अब से आपकी पूरी समस्या ही ख़त्म हो जाएगी। स्किन को लेके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा इन चीज़ों से। तो video पूरा एंड तक देखना। चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन बटन है उसको भी आप प्रेस करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही सस्ती Remedy जो कि सभी के घरों में पाई जाती है। यह है फ्रेंड्स आलू। आलू का बहुत जो सेलिब्रिटी होते हैं, हीरोइन होते हैं, वो भी इन चीज़ों का यूज करते हैं क्योंकि इससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा वाइट होती है और कैसा भी ज़िद्दी कालापन हो ख़त्म हो जाता है। तो आज इसी का फेशियल हम तैयार करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो मैंने आलू लिया था, हम डायरेक्ट इसको कद्दूकस कर लेंगे। तो मैंने कद्दूकस करने की थोड़ी बारीक वाली ली है। तो इस तरीके से कद्दूकस करना है आलू को। तो आलू हमारा कद्दूकस हो चुका है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं आलू को मैंने इसी टाइप से कद्दूकस किया है और इसका जो रस चाहिए हमें, जो रस पूरा रस इसका निकल आएगा। तो अब इसका हमें रस निकालना है। तो इस तरीके से हाथों के हेल्प से इसको अच्छे से दबाएंगे और दबा करके अच्छी तरीके से इसका पूरा रस हम निकाल लेते हैं, क्योंकि इसका जो आलू का रस होता है बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है स्किन के लिए। आप अगर इसको एक हफ्ते कंटिन्यू लगा लिए ना तो आपका बिल्कुल कोरियन जैसा स्किन हो जाएगी, इतनी गोरी चिकनी हो जाएगी कि आप खुद देखना ऐसे करेंगे कि मैंने बहुत ही महंगी चीज़ लगाई है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करने वाली चीज़ है। और आपके कैसे भी छाइयाँ होंगी, दाग धब्बे होंगे, कालापन होगा स्किन के ऊपर, पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं इतना इसमें जो उसका जो रस होता है पूरी तरीके से निकल चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पे पहले सबसे पहले हाथों पे लगाना है।
तो यहाँ पे मैंने हाथ पे थोड़ा सा लगा के दिखाया आपको। आप अकेले जो आलू का रस है उसको भी आप अच्छी तरीके से मसाज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है आटा। गेहूँ का आटा भी अक्सर सबके घर में मिलता है। गेहूँ के आटे से हमारी स्किन टाइट होती है, स्किन की पूरी तरीके से गंदगी ख़त्म होती है। क्योंकि जो स्किन के बहुत ज़्यादा टाइम से हमारी स्किन में कालापन जम जाता है, मेल जो बोलते हैं, कालापन से दाग धब्बे भी बहुत ज़्यादा दिखते हैं और वाइटनेस नहीं दिखता है, glow भी नहीं आता है स्किन में, तो उससे पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा ये। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है। तो इसी टाइप से मैं अच्छे से इसको मिलाई हूँ और अब इसको हमें अच्छी तरीके से मिलाने के बाद में अप्लाई करना है। तो फ्रेंड्स इसको आप पूरे चेहरे पे, हाथ पैरों पे, कहाँ जहाँ भी आपको कालापन दिख रहा है वहाँ पे आप इसकी मसाज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एलोवेरा जेल लिया है। एलोवेरा जेल आपके पास में है तो आप डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। एलोवेरा जेल डाल के लगाएंगे तो और भी ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा। इससे बहुत ही अच्छी स्किन हो जाएगी आपकी, बहुत ही अच्छा glow मिलेगा स्किन को और बहुत ज़्यादा चमकदार बनेगी आपकी जो स्किन है। तो फ्रेंड्स मैंने सभी चीज़ें अच्छे से मिला ली है, देख सकते हैं। तो अब थोड़ा हमें हाथ को हाथ पे लगा के आपको दिखाती हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स कई कईयों के यह होता है बहुत ज़्यादा नाजुक स्किन होती है और उसके कारण लाल रेड स्किन पड़ जाती है। बट ये ऐसी रेमेडीज़ है जिससे कोई भी साइड इफ़ेक्ट, कैसी भी आपकी स्किन हो, कैसी भी नाजुक स्किन हो, आपकी स्किन में बिल्कुल भी जैसे स्किन में रिएक्शन नहीं होगा, किसी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, आपको बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर रेड स्किन है वो भी सही हो जाएगी इससे। तो फ्रेंड्स इसको लगा के ही नहीं रखना है, इसको 10 मिनट के लिए हमें मालिश भी करना है, मसाज जैसे, तभी अच्छा रिजल्ट मिल पाएगा, क्योंकि मसाज करने से हमारे हाथ पैरों की, चेहरे की गंदगी दूर होती है। तो ये ध्यान तो आपको विशेष ही रखना है इसके अंदर। तो जो आलू थोड़ा कटा हुआ है उससे भी आप स्क्रिप कर सकते हैं, इस तरीके से लगा सकते हैं। अच्छे से मसाज हो जाती है इसे लगाने से। तो आगे पीछे दोनों साइडों में ही हमें लगाना है इसको।
तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से लगा लिया है, देख सकते हैं दस मिनट हो चुकी हैं, इसको थोड़ी देर के लिए और रख लिया है। यहाँ पे मैंने हाथ को अच्छे से वॉश कर लिया है, धो लिया है और यहाँ पे रिजल्ट देख सकते हैं कितना अच्छा आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक बार के लगाने से कितनी वाइटनेस पूरी तरीके से गंदगी निकल चुकी है। तो फ्रेंड्स video अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए इतना ही, thank you.